हिंदी पाठ्यपुस्तक दूर्वा, कक्षा सात, पाठ चार, GUBBARE PAR CHEETA। हेलो बच्चों, आज हम दूर्वा पाठ्यपुस्तक का चौथा पाठ करेंगे जिसका नाम है GUBBARE PAR CHEETA। ठीक है, तो बच्चों इस कहानी में हमें बलदेव नाम के एक लड़के के बारे में बताया गया है जो अ, सर्कस में जाने के लिए बड़ा उत्साहित होता है। अब वो सर्कस में जाता है, उसे स्कूल से छुट्टी मिलती है या नहीं, वो इस पाठ में हम देखेंगे। और उसका सर्कस जाने का जो अनुभव है वो कैसा रहा, उसे वहाँ पर कैसा लगा कैसा नहीं, वो हम इस पाठ में पढ़ेंगे। ठीक है, मैं तो ज़रूर जाऊँगा चाहे कोई छुट्टी दे या ना दे। अब यहाँ पे जो बलदेव है वो कहता है कि चाहे आ, कोई मुझे छुट्टी दे या ना दे, लेकिन मैं तो ज़रूर जाऊँगा। बलदेव सब लड़कों को सर्कस देखने चलने की सलाह दे रहा है। बात ये थी कि स्कूल के पास एक मैदान में सर्कस पार्टी आई हुई थी। सारे शहर की दीवारों पर उसके विज्ञापन चिपका दिए गए थे। अब बलदेव अपने बाकी साथ में पढ़ने वाले लड़कों को भी कह रहा था कि चलो हम सर्कस देखने के लिए चलते हैं। अब वो जिस स्कूल में पढ़ते थे उस स्कूल के पास एक मैदान था और उसी मैदान में वो सर्कस पार्टी आई हुई थी। सारे शहर की जो दीवारें थी उस पर उस सर्कस के विज्ञापन लगा दिए गए थे, यानी कि पोस्टर्स लगवा दिए गए थे। पोस्टर्स जैसे कि बच्चों इसलिए लगाए जाते हैं ताकि लोग और बच्चे उससे आकर्षित हो और उनके उनके जो भी उनका जो भी शो है, जो सर्कस है, जो भी नाटक वो कर रहे हैं, वो उनको देखने के लिए आए। ठीक है, विज्ञापन में तरह तरह के जंगली जानवर अजीब अजीब काम करते दिखाए गए थे। लड़के तमाशा देखने के लिए ललचा रहे थे। अब जो विज्ञापन था वो कुछ इस तरीके से तैयार किया गया था कि उस पे जो जंगली जानवर थे वो अजीब अजीब कुछ करतब करते हुए दिखाए गए थे। तो उसे देख करके जो लड़के थे वो तमाशा देखने के लिए, यानी कि वो सर्कस देखने के लिए बड़ा ललचा रहे थे। पहला तमाशा रात को शुरू होने वाला था, मगर हेडमास्टर साहब ने लड़कों को वहाँ जाने की मनाही कर दी थी। अब जो पहला उस सर्कस का शो था, जो पहला तमाशा होने वाला था, वो रात को होने वाला था। ठीक है, लेकिन जो हेडमास्टर थे उनके, उन्होंने लड़कों को मना कर दिया था वहाँ जाने के लिए। ठीक है, इश्तिहार बड़ा आकर्षक था। अब जो उन्होंने इश्तिहार लगवाए थे, जो पोस्टर्स लगवाए थे, वो बड़े अट्रैक्टिव थे। तो उसमें लिखा गया था, आ गया है, आ गया है, जिस तमाशे की आप लोग भूख प्यास छोड़कर इंतजार कर रहे थे, वही बम्बई सर्कस आ गया है। आइए और तमाशे का आनंद उठाइए। बड़े बड़े खेलों के सिवा एक खेल और भी दिखाया जाएगा जो न किसी ने देखा होगा और ना ही सुना होगा। अब कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो मतलब इश्तिहार था उसमें ये चीज़ें लिखी गई थी। मतलब ये बताया गया था उसमें कि आप लोग जिस जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे अपनी भूख प्यास छोड़कर, वो, और उस सर्कस का नाम क्या था, बम्बई सर्कस। वो बम्बई सर्कस आ गया है। और उसमें ये भी लिखा था कि बड़े बड़े खेलों के अलावा एक खेल और भी दिखाया जाएगा जो ना कि किसी ने देखा होगा और ना ही सुना होगा।
लड़कों का मन तो सर्कस में लगा हुआ था, सामने किताबें खोले जानवरों की चर्चा कर रहे थे। अब जो लड़के थे उन सबका मन भी सर्कस में जाने के लिए बड़ा कर रहा था। अब वो कक्षा में बैठे किताबें खोलकर बैठे हुए थे अपने सामने, लेकिन जानवरों की बातें कर रहे थे क्योंकि उनका ध्यान तो सर्कस में ही लगा हुआ था। क्योंकि शेर और बकरी एक बर्तन में पानी पियेंगे और इतना बड़ा हाथी पैरगाड़ी पर कैसे बैठेगा? पैरगाड़ी के पहिए बहुत बड़े बड़े होंगे, तोता बंदूक छोड़ेगा और बनमानुष बाबू बनकर मेज पर बैठेगा। अब जो उन्होंने इश्तेहार देखा था, जो पोस्टर्स लगे हुए थे, तो वो उनसे अंदाज़ा लगाकर ये सारी बातें जानवरों के बारे में कर रहे थे। ठीक है, बलदेव सबसे पीछे बैठा हुआ अपनी किताब की कॉपी पर शेर की तस्वीर खींच रहा था और सोच रहा था कि कल शनिचर नहीं इतवार होता तो कैसा मजा आता। अब बलदेव कक्षा में सबसे पीछे बैठा हुआ था और वो अपनी हिसाब की कॉपी यानी अपनी गणित की कॉपी में शेर की तस्वीर बना रहा था और वो ये भी सोच रहा था कि कल अगर शनिवार नहीं हो शनिवार ना होकर इतवार होता यानी संडे होता तो कितना मजा आता। बलदेव ने बड़ी मुश्किल से कुछ पैसे जमा किए थे, मना रहा था कि कब छुट्टी हो और कब भागूं। अब बलदेव को जब इस सर्कस के बारे में पता चला था तो वो कुछ पैसे इकट्ठे करने में लगा हुआ था ताकि वो सर्कस में जा सके, लेकिन वो ये भी आ, सोच रहा था कि कब उसे छुट्टी मिले और कैसे वो फिर भागे सर्कस देखने के लिए। हेडमास्टर साहब का हुक्म सुनकर वह जामे से बाहर हो गया। तभी हेडमास्टर का मतलब उनकी आवाज़ आई, उनका हुक्म आया, तो वो सुनकर वो जामे से बाहर आए, मतलब जो वो ख्याली पुलाव पका रहा था सपने में, तो वो उससे बाहर आ गया। छुट्टी होते ही वह बाहर मैदान में निकल आया और लड़कों से बोला, मैं तो जाऊंगा, ज़रूर जाऊंगा, चाहे कोई छुट्टी दे या ना दे। अब जब उनको छुट्टी मिली तो जब वो मैदान में आए बाहर निकल के, तो वो बाकी लड़कों से कहने लगा बलदेव कि मैं तो जाऊंगा चाहे कोई छुट्टी दे या ना दे, मगर और लड़के इतने साहसी नहीं थे। अब बाकी लड़के उसकी तरह इतने ज़्यादा मतलब साहसी नहीं थे। अब जो बलदेव था वो तो थोड़ा ज़िद्दी था, है ना, मतलब मुझे ये चीज़ करनी है तो वो करनी है, कोई उसके साथ जाने पर राज़ी नहीं हुआ। अब बाकी लड़के इतने ज़्यादा साहसी नहीं थे तो उन्होंने तो जाने से मना कर दिया, राज़ी नहीं हुए वो, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था उन्हें डांटना पड़ जाए। बलदेव अब अकेला पड़ गया, मगर वह बड़ा ज़िद्दी था। दिल में जो बात बैठ जाती उसे पूरा करके ही छोड़ता था। अब मतलब उसे जाना था बलदेव को सर्कस में तो जाना ही था, क्योंकि उसने वो पोस्टर देखा था तो वो उसको बड़ा ही आकर्षित लगा था, तो वो ये सारी चीज़ें देखना चाहता था कि जो जानवर थे जितने भी वो अपने करतब कैसे दिखाएंगे। शनिचर को और लड़के तो मास्टर के साथ गेंद खेलने चले गए। बलदेव चुपके से खिसक कर सर्कस की ओर चला। अब शनि शनिवार को, सैटरडे को बाकी सब लड़के मास्टर जी के साथ चले गए थे गेंद खेलने के लिए, लेकिन बलदेव चुपके से वहाँ से निकलकर सर्कस की ओर चला गया। वहाँ पहुँचते ही उसने जानवरों को देखने के लिए एक आने का टिकट खरीदा और जानवरों को देखने लगा। इन जानवरों को देखकर बलदेव मन में बहुत झुंझलाया। वह शेर है, मालूम होता है महीनों से इसे मलेरिया बुखार आ रहा हो। अब जब उसने शेर को देखा तो उसे ऐसा लगा कि वो शेर मतलब मतलब वो सोच रहा था कि शेर बड़ा ही you know बड़ा ही जैसे शेर की एक इमेज होती है बहुत ही लाउड है ना? तो लेकिन जब उसने वहाँ वाले शेर को देखा, उस सर्कस के शेर को, तो उसको ऐसा लगा कि ये ऐसा लगता है कि महीनों से ये बीमार पड़ा हुआ है, इसे मलेरिया हो रखा है। वह भला क्या बीस हाथ ऊँचा उछलेगा। और यह सुंदर वन का बाग है, जैसे किसी ने इसका खून चूस लिया हो। और वो जो बाग था सुंदरवन का, वो भी उसको कुछ ऐसा सही लग रहा था कि जैसे किसी ने उसका खून चूस लिया हो, मुर्दे की तरह पड़ा है। वाह रे भालू, ये भालू है या सुअर? और वह भी काना, जैसे मौत के चंगुल से निकल भागा हो। अब जो भालू था वो भी सुअर के जैसा उसको लग रहा था, जैसे कि वो काना हो। अलबत्ता चीता कुछ जानदार है और तीन टांग का एक कुत्ता, और उस सर्कस में तीन टांग का एक कुत्ता था, ठीक है, मतलब उसकी एक टांग नहीं थी। यह कहकर बड़े ज़ोर से हंसा। अब उसको जैसे उसने पोस्टर में देखा था कि जो शेर है वो इतना ऊँचा उछलेगा, है ना, लेकिन वो तो पहले से दुबला पतला लग रहा था और उसकी एक टांग किसने काट ली, और जो वो कुत्ता था उसकी भी एक टांग नहीं है, वो किस तरह से रेस में दौड़ेगा। दुम कटे कुत्ते तो देखे थे, पैर कटा कुत्ता आज ही देखा, और यह दौड़ेगा कैसे। अब उसे ये सोच सोच के भी बड़ा ही गुस्सा आ रहा था कि जो पैर कटा कुत्ता है वो भी आज हमने देख लिया, पहले तो हमने दुम कटे कुत्ते देखे थे, और आखिर ये फिर दौड़ेगा कैसे। वो ये भी सोच रहा था। उसे अफसोस हुआ कि गेंद छोड़कर यहाँ नाहक आया। अब उसे अफसोस हो रहा था कि मास्टर जी के साथ इससे तो अच्छा होता कि मैं उन्हीं के संग ही चला जाता गेंद खेलने के लिए, मैं बेकार में ही यहाँ पर आया, एक आने पैसे भी गए। मतलब उसने इतनी मेहनत से पैसे जोड़े थे और वो भी चले गए। इतने में एक बड़ा भारी गुब्बारा दिखाई दिया। उसके पास एक आदमी खड़ा चिल्ला रहा था, आओ चले आओ, चार आने में आसमान की सैर करो। अब जो बच्चों हॉट एयर बलून होता है वहाँ पर वो था, तो वो चार आने में सैर करा रहा था आसमान की। तो उसने, बलदेव ने ये चीज़ देखी। अभी वह उसी तरफ़ देख रहा था, अचानक शोर सुनकर वह चौंक पड़ा। पीछे फिरकर देखा तो मारे डर के उसका दिल कांप उठा।
अब अचानक से एक शोर हुआ, उसने पीछे मतलब चौंक कर उसने देखा पीछे मुड़ के तो उसका दिल घबरा गया। वही ची वही चीता न जाने किस तरह पिंजरे से निकलकर उसी की तरफ़ दौड़ा चला आ रहा था। अब पता नहीं किस तरीके से मतलब आ, किस वजह से वो चीता उस पिंजरे से निकलकर उसी की तरफ़ दौड़ा चला जा रहा था। तो जो बलदेव था वो जान लेकर वहाँ से भागा। इतने में एक और तमाशा हुआ। इधर से चीता गुब्बारे की तरफ़ दौड़ा। जो आदमी गुब्बारे की रस्सी पकड़े हुए था, वे चीते को अपनी तरफ़ आता देखकर बेतहाशा भागा। अब जो गुब्बारा था, उसकी रस्सी पकड़े हुए जो आदमी खड़ा था, वो घबरा गया। उसे लगा कि चीता उसकी तरफ़ आ रहा है, कहीं उसे ही ना खा जाए वो, है ना? तो इसीलिए वो उसकी रस्सी छोड़कर वहाँ से भाग गया। बलदेव को और कुछ नहीं सूझा तो वो झट से गुब्बारे पर चढ़ गया। अब बलदेव को भी डर लगने लगा तो इसीलिए उसको कुछ सूझा नहीं तो वो झट से गुब्बारे के अंदर जाकर के छुप गया। चीता भी शायद उसे पकड़ने के लिए कूद कर गुब्बारे पर जा पहुँचा। अब जो गुब्बारा था उसके ऊपर कूद कर चीता बैठ गया, ठीक है, क्योंकि वो भी उसे पकड़ना चाहता था, है ना। गुब्बारे की रस्सी छोड़कर तो वह आदमी पहले ही भाग गया था। अब वह गुब्बारा उड़ने के लिए बिल्कुल तैयार था। अब जब उस गुब्बारे की रस्सी उस आदमी ने छोड़ दी थी तो वो धीरे धीरे उड़ना शुरू हो गया था। रस्सी छूटते ही वह ऊपर उठा। बलदेव और चीता दोनों ऊपर उठ गए। अब बात की बात में गुब्बारा ताड़ के बराबर जा पहुँचा। अब मतलब जो गुब्बारा था वो एक ऊंचाई तक थोड़ा जा पहुँचा था। बलदेव ने एक और नीचे, एक बार नीचे देखा तो लोग चिल्ला चिल्लाकर उसे बचने के उपाय बताने लगे। अब जब बलदेव ऊपर से नीचे देख रहा था तो लोग चिल्ला रहे थे और कह रहे थे कि तुम्हें ये करना चाहिए, तुम्हें वो करना चाहिए। मगर बलदेव के तो होश उड़े हुए थे, उसे कुछ सूझ ही नहीं रहा था, उसकी समझ में कोई बात नहीं आई। जो जो गुब्बारा ऊपर उठता जाता था, चीते की जान निकली जाती थी। अब डर चीते को भी लग रहा था, है ना, क्योंकि भाई उसे भी तो अपनी जान बचानी है ना, तो दोनों ही डर रहे थे। उसकी समझ में ना आता था कि कौन मुझे आसमान की ओर लिए जाता है। वो भी चीता भी घबरा रहा था कि अब उसे तो वो तो जानवर है, है ना, तो उसे तो पता नहीं कि मैं कहाँ पर आ गया हूँ, किस तरीके से ऊपर जा रहा हूँ। तो वो ये सोच रहा था कि कौन मुझे आसमान की तरफ लिए जा रहा है। वह चाहता तो बड़ी आसानी से बलदेव को चट कर जाता, मगर उसे अपनी ही जान की फिक्र पड़ी हुई थी। अब जो चीता होता है वो तो बच्चों जब अपने सामने किसी को देखता है तो वो तो उस पर झपट लेता है, है ना, उसको चट कर जाता है, लेकिन उस टाइम पे उसको अपनी जान की फिक्र हो रही थी। सारा चीतापन वो भूल गया था। आखिर वह इतना डरा कि उसके हाथ पाँव फूल गए और वह फिसल कर उल्टा नीचे गिरा। अब वो फिसल जैसे जैसे वो ऊपर उठने लगा, फिसल के उसका पैर फिसल गया और वो नीचे गिरा। जमीन पर गिरते ही उसकी हड्डी पसली चूर चूर हुई। अब वो इतनी मतलब ऊंचाई से गिरेगा कोई भी तो किसी की भी हड्डी पसली टूट जाएगी, है ना।
अब तक तो बलदेव को चीते का डर था। अब यह फ़िक्र हुई कि गुब्बारा मुझे कहाँ लिए जाता है। अब एक एक मुसीबत तो खत्म हुई कि जो चीता था वो गुब्बारे से गिर गया था, लेकिन अब उसे ये फ़िक्र हो रही थी कि गुब्बारा उसे कहाँ लिए जा रहा है। वह एक बार घंटाघर की मीनार पर चढ़ा था। अब जो बलदेव था वो एक बार घंटाघर की जो मीनार होती है जिसपे शहर के बीच में जो घड़ी लगी हुई होती है उस पे चढ़ा था। ऊपर से उसे नीचे के आदमी खिलौने से और घर घरौंदे से लगते थे, मगर इस वक्त वह उससे कई गुना ऊँचा था। अब जब उसने घंटाघर की मीनार पे जब वो चढ़ा था तो उसने देखा था कि जो नीचे की तरफ़ जब उसने देखा तो सब लोग बहुत छोटे-छोटे से नज़र आ रहे थे और जो घर थे, जो बिल्डिंग्स थी, वो बहुत ही छोटी-छोटी नज़र आ रही थी। ठीक है, एकाएक उसे एक बात याद आ गई। अब उसे वो सारी बातें याद आ रही थी जब वो गुब्बारे पर था। उसने किसी किताब में पढ़ा था कि गुब्बारे का मुँह खोल देने से गैस निकल जाती है और गुब्बारा नीचे उतर आता है। अब बच्चों ये जो बलून होता है, जो जो हवा में उड़ता है, इसमें एयर होती है, ठीक है, मतलब कि इसमें गैस भरी हुई होती है जिस वजह से ये उड़ता है और इसको यहाँ से बांधा हुआ होता है। तो तभी बलदेव को याद आया कि उसने किसी किताब में पढ़ा था कि गुब्बारे का जो मुँह होता है उसको खोल देने से, ठीक है, उसकी जो गैस होती है वो निकल जाती है और गुब्बारा नीचे आ जाता है। मगर उसे ये न मालूम था कि मुँह बहुत धीरे धीरे खोलना चाहिए। उसने एकदम उसका मुँह खोल दिया और गुब्बारा बड़े ज़ोर से गिरने लगा। अब उसने ये तो उसको ये चीज़ तो याद आ गई थी कि गुब्बारे का मुँह खोलने से जो गुब्बारा होता है वो नीचे आ जाता है, लेकिन उसे ये चीज़ मालूम नहीं थी कि जो मुँह खोला जाता है गुब्बारे का वो थोड़ा धीरे धीरे खोला जाता है ताकि वो धीरे धीरे उसकी हवा निकले और जो गुब्बारा है वो उसी रफ्तार से नीचे आए। लेकिन उसने क्या करा, उसने एकदम से ही झट से उसका मुँह खोल दिया और गुब्बारा इतनी तेज़ी से नीचे आया। जब वह ज़मीन से थोड़ी ऊंचाई पर आ गया तो उसने नीचे की तरफ़ देखा, दरिया बह रहा था और वो बड़ी तेज़ी से नीचे आ रहा था। तो उसने नीचे की तरफ़ देखा तो नदी थी वहाँ पे, ठीक है, पानी था, पानी बह रहा था। तो फिर वह रस्सी छोड़कर दरिया में कूद पड़ा और तैर कर निकल आया। तो उसने सोचा कि अब एकदम से झट से ज़मीन पे गिरूँगा तो उसकी भी हड्डी पसलियाँ टूट जाएगी, है ना, अब इतनी ऊंचाई से गिरेगा। तो उसने क्या आइडिया लगाया कि मुझे पानी में कूद जाना चाहिए। तो वो दरिया में कूद गया और फिर उसको स्विमिंग आती होगी, उसको तैरना आता होगा, तो वो तैर कर वहाँ से इजीली निकल गया। ठीक है, तो ये थी हमारी कहानी बच्चों बलदेव की। ठीक है, और ये कहानी बच्चों जिसके लेखक है प्रेमचंद, ये प्रेमचंद के द्वारा लिखी गई कहानी है। ठीक है।
ओके तो अब हम इस कहानी के जल्दी से प्रश्न करेंगे। पहला है, हेडमास्टर साहब ने बच्चों को सर्कस में जाने से क्यों मना किया होगा? अब हेडमास्टर जो थे उन्होंने जानते होंगे कि ये स्थान जो था, जो सर्कस था बच्चों के लिए सुरक्षित नहीं है है ना? अब बच्चे छोटे हैं, वो अकेले कैसे जाएँगे? वहाँ बहुत प्रकार के जंगली जानवर होते हैं, कौन सा जानवर कब क्या कर देगी तो कोई नहीं जानता। बच्चों की सुरक्षा के बारे में सोचकर ही हेडमास्टर साहब ने जाने से मना किया होगा, ठीक है? सर्कस के बारे में कौन कौन सी अफवाहें फैली हुई थी? कि सर्कस वालों ने यह अफवाह उड़ाई हुई थी कि बकरी और शेर एक ही बर्तन में पानी पिएँगे, हाथी पैर गाड़ी को चलाएगा, तोता बंदूक चलाएगा और बनमानुष बाबू के समान बैठेगा। ठीक है तो ये सारी अफवाहें उन्होंने अपने इश्तिहार में अफवाहें फैलाई हुई थी। ठीक है, बलदेव सर्कस में जाकर निराश क्यों हो गया? अब बलदेव को पहले तो बड़ा मन था सर्कस में जाने का, है ना, जानवरों को देखने का, लेकिन जब वो सर्कस में गया तो वो निराश क्यों हो गया था? क्योंकि उसने जब जानवरों को देखा कि उनकी जो हालत है इतनी बुरी हो रखी है, तो इस वजह से वो थोड़ा निराश हो गया था। बलदेव ने सोचा कि सभी जानवर बहुत भयानक होंगे, उनके कर्तव्यों को देखने में बड़ा आनंद आएगा, लेकिन परंतु वहाँ जाकर उसने देखा कि शेर, बाघ, बालू बहुत ही क्या थे, दुर्बल थे, जैसे कि वो बीमार हो, ढंग से देखभाल ना होने के कारण वे अपने असली रूप को खो चुके थे। कुत्ते की तो एक टांग ही नहीं थी, उन्हें देखकर वो मायूस हो गया था। उनके द्वारा अच्छे करतब दिखाए जाने की उसको, उसकी जो उम्मीद थी वो समाप्त हो गई थी। ठीक है, अगला है बलदेव और चीता दोनों गुब्बारे पर उठते जा रहे थे, फिर भी चीते ने बलदेव को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। क्यों? क्योंकि भाई चीते को भी अपनी जान बचानी थी, उसको भी बड़ी फिक्र हो रही थी अपनी जान की, इसीलिए वो उस टाइम पे बलदेव को ना सोचकर अपनी जान के बारे में सोच रहा था, है ना। तो हम लिखेंगे चीता अपने प्राणों को संकट में देख बेहद डरा हुआ था, इसीलिए वह सब कुछ भूलकर अपने प्राणों को बचाने का प्रयत्न कर रहा था, इसीलिए उसने बलदेव को नुकसान नहीं पहुंचाया। अगला है कहानी के इस वाक्य पर ध्यान दो। इतने में उसे एक बड़ा भारी गुब्बारा दिखाई दिया। तुम्हें क्या लगता है कि गुब्बारा भारी होता है? लेखक ने उसे भारी क्यों कहा है? लेखक ने गुब्बारे के विशाल आकार को, आकार के कारण उसे बड़ा भारी गुब्बारा कहा है, क्योंकि जो वो गुब्बारा था वो हॉट एयर वाला था, है ना, हॉट एयर बलून था, तो वो काफी बड़ा था, है ना, उसका जो स्ट्रक्चर था। बड़ा शब्द गुब्बारे की विशालता को बताने के लिए काफी नहीं था, उसने बड़ा के साथ भारी भी लगा दिया। ठीक है, उसकी विशालता को बहुत अच्छी तरह से बताने की कोशिश की है ताकि पढ़ने वाले गुब्बारे के आकार का अंदाजा लगा सके कि वो कितना बड़ा है। ठीक है।
सोचो और बताओ, गुब्बारे में से हवा निकलने पर वह नीचे क्यों आने लगता है? गुब्बारे में क्योंकि गर्म हवा भरी जाती है, गर्म हवा हल्की होती है, अतः इस वजह से जो गुब्बारा होता है वो ऊपर उड़ने लगता है। जैसे जैसे गुब्बारे से हवा निकलती है, गर्म हवा का जो जो असर होता है वो धीरे धीरे समाप्त होने पर गुब्बारा भारी होने लगता है और वो नीचे गिरा जाता है, ठीक है। तो ये रीजन होता है कि गुब्बारे में से हवा निकालने पर वो नीचे आने लगता है। फिर है स्कूल में तुम्हें क्या क्या करने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है? अब आप स्कूल में ऐसी कौन कौन सी चीज़ें करते हो जिसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ती है टीचर्स की? जैसे स्कूल से बाहर जाने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है है ना? किसी मित्र से बात करने के लिए, उसे बुलाने के लिए, बाहर से कुछ मंगवाने की अनुमति लेनी पड़ती है, देर से आने की अनुमति, ठीक है, छुट्टी लेने की अनुमति और पानी पीने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है, ठीक है। और आप भी किस किस चीज़ के लिए अनुमति लेते हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। अगला है, क्या तुमने अपने आसपास के जानवरों की दुर्दशा देखी है, उसके बारे में बताओ। जिस सर्कस में जानवरों के प्रति क्रूरता बढ़ती जाती है, मतलब उनका सही तरीके से ध्यान नहीं रखा जाता है, वह मनोरंजन का साधन नहीं माना जा सकता, ठीक है। जानवरों के साथ अच्छा व्यवहार किया जाना चाहिए। सर्कस में यदि जानवरों को दिखाना आवश्यक है तो ऐसे करतब हो जिनमें उन्हें कष्ट ना हो, कोई तकलीफ ना पहुंचे उन्हें, उन्हें कोई चोट ना आए। ऐसा करके हम सर्कस को स्वस्थ मनोरंजन का साधन बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बच्चों मुहावरे दिए गए हैं इन वाक्यों में, जैसे बलदेव के तो होश उड़े हुए थे, तो ये जो है होश उड़े हुए, ये क्या है मुहावरे। अब इन्हें हमें अपने ढंग से इस्तेमाल करके इनके वाक्य बनाने हैं, ठीक है। जैसे आप होश उड़ उड़े हुए थे तो इसका आप क्या बना सकते हो कि मेरे अच्छे अंक देखकर मीना के होश ही उड़ गए, ठीक है। फिर अगला क्या है, बलदेव के दिल में जो बात बैठ जाती उसे पूरा करके ही छोड़ता, यानी बात बैठ जाती। तो इसका आप क्या बना सकते हो कि मेरे मन में जो बात बैठ जाए उसे मैं ज़रूर पूरा करता हूँ। ठीक है? अगला है, जैसे वह इतना डरा कि उसके हाथ पाँव फूल गए। ठीक है? तो इसमें आप क्या बना सकते हो? जैसे पिताजी की डांट से मेरे हाथ पाँव फूल गए। ठीक है? तो इस तरीके से आप बना सकते हो। फिर अगला है, ऐसा लगा जैसे किसी ने चीते का खून चूस लिया हो। अब इसमें आप क्या बना सकते हो कि कल रात मच्छरों ने मेरा खून चूस लिया। ठीक है? अब अगला क्या है? बलदेव का दिल काँप उठा। अब दिल काँप उठा यानी कि घबरा गया, है ना? तो इसका आप क्या बना सकते हो? माँ की डांट से मेरा दिल काँप उठा। ठीक है? आप बच्चों अपनी तरफ़ से भी कोशिश कर सकते हो वाक्य बनाने की इन मुहावरों के, ठीक है?
Do like, share and subscribe and keep watching. Thank you.